तो फार्णली दोस्तो धब बोईस का सीजन फर खतम हो चुका है और इसी साल लास्ट के अंदर धब बोईस की सीजन फाई की सूटिंग शुरू हो जाएगी और सीजन फाईव हमें 2026 की लास्ट में देखने को मिलेगा और धोस्तो ये भी गंफर Pacific का सीजन फाईनल सीजन होने वाला The Boys सीरी जीरीज का तो आज आज दोस्तों आप बात कर ले थे Season 4 के अंदर हमें क्या हुआ Last के अंदर और Season 5 के अंदर में क्या देखने को मिल सकता है तो आज चारीस वीडियो के अंदर हमें यही दिसकस करने वाले हैं तो वीडियो को शुरूर से लेके एंट तक ज़रूद है ना क्योंकि बहुत सारी important चीज़ें आपको शायद इस वीडियो के अंदर देखने को मिल सकती है तो सबसे पहले दोस्तो बात कर ले थे बिली बूचर के बारे में इसके अलावा हॉम लेडर को मानना और वो यी तीनों चीज़ें ही नहीं कर पाया दोस्तो इसके पीज़े कई सारी रीजन भी थे जैसे कि सबसे पहले तो इसकी टीम का कमजोर होना और भरोसा नहीं करना और साथ ही हॉम लेडर को मानने तिना असान भी नहीं था तो इनी सब के बाद दोस्तो बूचर ने एक फेसल है लेए कि वो सारे सूपर को अकेला ही मारेगा और बूचर अब ऐसा कर भी सकता क्योंकि उसके पास दो काफी खतरनाक पावर है पहले तो उसके पास सूप को मानने वाले एक जहर है और दूसरा वे एक खुद खतरनाक सूपर हीरोई या फिर में क्यों एंटी सूपर हीरोई और इसलिए दोस्तो सीजन 4 की लास्ट में वो अकेला चल जाता है सारे सूप को खतम करने और ऐसा यह दोस्तो कोमिक्स के अंदर भी हुआ था और बात करें दोस्तो हॉमलेंडर के बारे में तो हॉमलेंडर के पास पावर के सासत अब सत्ता भी आ चुकी हाथ में याँ ओ सीजन 4 की लास्ट में किल्यर प्रेजिडेंट को कंट्रोल कर रहा था और वहाँ इसने आर्मी के साथ अपने सूपर हिरोस को भीजा कर उसके विरोदियों लगबग पकड़ी लिया था लेकिन यहाँ पर एनी और बूचर दोनों बच चुके हैं और इस स्रीस के अंदर में जैन्वी के करेक्टर को भी दिखाया गया था यहीं दोस्तो सीजन 4 एक तरह से बिल्ड किया गया सीजन 5 के लिए क्योंकि सीजन 5 के अंदर ही बूचर कहर मचाने वाला है और बूचर के बाद जो वायरेस है उसके साथ उस सारे सूपर हिरोस को मार सकता है पर सवाल आता है क्या हॉम लेडर अब भी मरेगा इस सवाल का जवाब तो हमें सीजन 5 के अंदर ही देखने को मिल सकता है तो फिलाल दोस्तो आच की इस वीडियो को यहां ही रोपते वीडियो चलेगी तो दोस्तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सबसेब जरू करें कि आपको छोटी बड़ी जान करें चैनल के उपपर मिलती रहें